नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका कक्षा 10 english के एक और वीडियो में। दोस्तों आज हम 9 नंबर अपने कंप्लीट करने जा रहे हैं, यानी कि जो आपसे पूछा जाना है, जैसे निबंध जिसे हम ऐसे कहते हैं, और Application. तो Application कौन-कौन सी आनी है, निबंध कौन-कौन से आने हैं जो, और 2023 में कौन से पूछे गए थे, वो सारी चीज़ों पर आज हम चर्चा करेंगे और सबको देखेंगे। और सबसे बेस्ट बात, आपको लास्ट तक रहना है। मैं सारी Application आपको इस तरीके से बताऊंगा कि कैसे आपको लिखना है और कौन सी Application याद करनी, कहाँ से याद करनी, वो मैं सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। तो आपको वीडियो तक मैं लास्ट तक रहना है। और चलिए स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले देखते हैं हम Application, important application MP board 2024 का जो आपका 19 फरवरी का पेपर है, उसके लिए सबसे पहले लाउड स्पीकर की Application आप याद करना है। कौन सी Application याद करनी है देखिए, देखिए दोस्तों, जिस एक मिनट ये लिखिए आपकी लाउड स्पीकर की Application. दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए ध्यान से, सबसे पहले इस तरीके से लिखना है। क्या है, जैसे जे ऊपर लिखोगे आप बीच में, जैसे मान लो आपकी जे कॉपी है, ठीक है, कॉपी है, ऊपर लिखा आपने लाउड स्पीकर, और ध्यान रखना उसमें ब्लू पेन यूज करना और ब्लैक, और कोई पेन यूज मत करना, ठीक है। इधर आप इस साइड डालोगे, यानी कि राइट साइड में डालोगे क्या, एड्रेस, जैसे आपका जहाँ भी एड्रेस आपको जो भी याद किया आपने जो, और अगर आपने कुछ और नहीं किया तो आप इसको कर लीजिए, अपने, अपने पास समय है, आप इसको अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। तो इधर आपको लिखना है एड्रेस पूरा, ठीक। दूसरा इधर लिखना है, देखो लाउड स्पीकर किसको लिखते हैं हम, कलेक्टर को लिखते हैं, to the collector district Gwalior MP। आप यहाँ जिला का नाम जो भी लिखना चाहो लिख सकते हो, ठीक है। सब्जेक्ट में क्या लिखना है, complaint against the use of loud speaker, यानी कि लाउड स्पीकर के जो ध्वनि विस्तारक यंत्र है उनके खिलाफ आपको क्या लिखना है, एक लेटर लिखना है, ठीक है। किसको लिखना है, लाउड, अ, अ, कलेक्टर को। अब लिखना है sir I feel sorry to inform. देखिए मैं बिल्कुल सरल लिख कर आया हूँ और इसमें आपको पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे, तो आप इसको अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। I feel to sorry to inform you that my exam start in March. अब यहाँ आप फरवरी करोगे क्योंकि हमारे एग्जाम फरवरी में चल रहे हैं, ठीक है। This is my precious time, ठीक है। प्रीसियस का मतलब होता है बहुत ही कीमती, है ना, time. But some people are using loud speaker till last night, यानी कि कुछ लोग, किंतु कुछ लोग क्या करते हैं, देर रात तक ध्वनि विस्तारक यंत्रों का प्रयोग करते हैं। Kindly request you to put a warn on loud speaker, इस तरीके से लिख देना है आपको। फिर यहाँ नीचे लिख दोगे थैंकिंग यू सर। ध्यान रखना फुल स्टॉप की जगह फुल स्टॉप, देखिए इसमें एक जे फुल स्टॉप है और आपका एक जे है, जे ध्यान रखना, ठीक है। आगे आएगा kindly request you to you to put a warn on loud speaker, यहाँ थैंकिंग यू लिख दोगे और नीचे लिख दोगे योर फैथफुली या योर, अ, जो भी आप लिख सकते हो, है ना, फैथफुली लिख देना बेस्ट रहेगा, नेम और क्लास, ठीक। अब अगली है हमारी बुक बैंक। जी देखना ध्यान से, मैं आपको, अ, पेपर में भी बताऊंगा कि पिछली बार कौन-कौन सी पूछी गई थी। पहले मैं आपको Application बता देता हूँ, आपको याद कौन सी करना है, ठीक है।
देखिए ये हमारी Application book bank, यहाँ लिखोगे ऊपर Application for book bank। तो किसके लिए लिखना है, प्रिंसिपल सर को लिखते हैं अपन, to the principal government high secondary school, जो भी आपका स्कूल का नाम है वो नाम लिख देना है, ठीक है। अब लिखोगे subject application for book bank. Sir respectfully I beg to say that I am regular student of class X Y Z, जो भी है ना आपको दस लिखना है, of your school. My father is a poor farmer. अब देखो यहाँ ध्यान से, फुल स्टॉप है। He is unable to purchase books for me from market, यानी कि मैं, देखिए क्या लिखना है, आदरणीय I beg to say that I am regular student of class tenth of your school, मैं आपके विद्यार्थी का विद्यालय का एक नियमित छात्र हूँ। My father यानी कि मेरे पिताजी पुअर फार्मर एक गरीब किसान है। He is unable to purchase यानी कि वह नहीं खरीद सकते, purchase books for me from market यानी कि मार्केट से मेरे लिए बुक्स नहीं खरीद सकते। So I request you to kindly, इसलिए आपसे निवेदन है, kindly issue me books from the book bank, मेरी समस्या को बुक बैंक के द्वारा सॉल्व कीजिए। Your obediently, यहाँ आपको ओबिडेंटली लिखना नाम क्लास, और यहाँ लिख देना थैंकिंग यू सर, यहाँ डेट डाल देना है, ओके। आगे आता है हमारा समर वेकेशन। अब समर वेकेशन को देखते हैं। देखिए समर वेकेशन आपके सामने है, आपको इस तरीके से लिखना है, बीच में आपको नाम लिख देना, ध्यान रखना तरीका आपका यही होना चाहिए लिखने का। फिर इधर डालोगे आप एड्रेस भोपाल शिवाजी नगर, अब यहाँ लिख देना my dear friend, ठीक है, my dear friend, आपका friend I am fine here and hope the same with you there, यहाँ आपको फुल स्टॉप लगाना है, यानी कि मैं यहाँ ठीक हूँ और उम्मीद करता हूँ आप भी वहाँ बढ़िया होंगे। I have made a plan to visit Kashmir during summer vacation, मैंने एक प्लान बनाया है, क्या प्लान बनाया है, ड्यूरिंग घूमने का, गर्मियों की छुट्टियों में कश्मीर घूमने का, है ना। I shall be glad and happy, है ना, I shall be glad and happy if you spend your vacation and have become fresh, है ना, यहाँ फुल स्टॉप आ गया, फॉर दिस ईयर स्टडीज, है ना, एंड अदर वर्क्स, फिर फुल स्टॉप आ गया। अब पैराग्राफ चेंज करोगे, convey my best regards to your parents, और यहाँ लिख देना रेस्ट इज ओके, और यहाँ इसको थोड़ा सा इन्वर्टेड कॉमा में बंद कर दोगे, rest is okay your loving friends से नीचे लिख दोगे और नाम लिख दोगे अपना, ठीक है। अब अगली है हमारी T C S S L C, ठीक है। तो इसको देखिए ध्यान से, ये लिखा है आपको, यहाँ लिखना है application for transfer certificate to the principal government high secondary school, जो भी दतिया वगैरह है ना, subject application for transfer certificate और रिस्पेक्टेड सर या मैडम, ठीक। अब देखना ध्यान से क्या लिखेंगे, with due respect this is to inform you that I am student of class, जो भी क्लास है इन योर स्कूल, यानी कि मैं आपको सूचित करना चाहता हूँ कि मैं आपके विद्यालय का नियमित छात्र हूँ, ठीक है। My father is government service holder, यानी कि मेरे पिताजी क्या हैं, गवर्नमेंट सर्विस होल्डर हैं। Recently he has been transferred Delhi to Jaipur, यानी कि अब यहाँ आपको कोई भी एमपी के दो शहर लिखना है, ठीक है। और रिसेंटली मतलब हाल ही में मेरे पिताजी का स्थानांतरण हो गया है। My family with will be shifted there soon, यानी कि मेरी फैमिली जल्दी से जल्दी वहाँ शिफ्ट हो जाएगी। Therefore I request you to kindly issue me my transfer certificate so I would able to join a new school there. I shall be thankful to you for this, for this के लिए। ओके, और फिर यहाँ लिख दोगे yours obediently, name, class, date और थैंकिंग यू सर। ओके, अब एक और पूछा जाता है आपसे सिक लीव। सिक लीव का देखिए, तो ये सिक लीव है, ऊपर लिख देना है आपको सिक लीव, नीचे लिखोगे to the principal government higher secondary school Datia, subject application for sick leave. अब इसमें क्या है, sir most respectfully I beg to say that I am student of class 10th या 12th of your school. I have been suffering from fever since last night, यानी कि मैं बहुत ज़्यादा पीड़ित हूँ किससे, बुखार से, लास्ट राइट, नाइट से। So I can not attend the classes, इसलिए मैं, अ, स्कूल ज्वाइन नहीं कर सकता हूँ। Kindly grant me leave for 3 day, यानी कि मुझे 3 दिन की छुट्टी देने की कृपा करें। Thanking you sir, your obediently name वगैरह। अब आता है ऐसे, तो ऐसे कौन सा करना है आपको, दो ऐसे करना है, माई हॉबी और wonder of science. My hobby का मैं आपको बहुत शॉर्टकट में लिख कर आया हूँ, आप इसको याद कर लीजिए। देखिए ध्यान से, इस तरीके से दे रखा है माई हॉबी, है ना, ऐसे लिखना है इस तरीके से। पहला पॉइंट है आपका इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में क्या लिखना है, hobby means anything done is pastime when we have no regular work to do and want to pass our time doing something as enjoyment, it is called hobby. ठीक, दूसरा है kinds of hobby. There are many kinds of hobbies such as painting, stamp collection, photographer, garden, gardening, making toys, etc. आप और भी इसमें चीज़ जोड़ सकते हो जो आपको पसंद है। अब इसमें माई हॉबी, तो मेरी हॉबी क्या है, यानी कि आपकी हॉबी क्या है जो आप लिख रहे हो, तो आपकी हॉबी क्या है, तो माई हॉबी इज गार्डनिंग। ठीक है, gardening, I believe it is the best hobby because trees and plants are the basis of our life. They not only give us food to eat but also serve us in many way is well. They make the air fresh and cool for us. Plants give us flowers, है ना, ईटीसी। अब आता है एडवांटेज। तो एडवांटेज क्या है इसका, I get fresh fruits and vegetables in sufficient quantity. They are tasteful and useful because they content vitamins, है ना, content vitamin vitamins. The garden work gives me great delight. I like my simple food. अब आगे आता है कंक्लूजन। तो कंक्लूजन में क्या है, conclusion, my mother, father and other members of my family help me in my hobby. In my leisure time I look after my garden. तो दोस्तों ये आपके नौ नंबर पक्के हो जाएंगे अगर आप इन चीज़ों को कंप्लीट कर लेते हो। तो चलिए दोस्तों आज यहीं तक और मिलते हैं नेक्स्ट अगली वीडियो में। जब तक आप इसको याद कर लीजिए, अच्छे से पढ़ लीजिए और बढ़िया से तैयारी कीजिए। अभी हमारे पास समय वक्त है तो अच्छे से पढ़ लीजिए, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और जब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। धन्यवाद।